वेलकम बैक बच्चों, अब देखते हैं question number seven. Simplify these expressions and find their values if x equal to three, a equal to minus one and b equal to minus two. तो आपको यहां पे भी वैसा ही करना है। पहले आपको इनको सिंप्लीफाई करना है और सिंप्लीफाई करने के बाद आप x की वैल्यू थ्री डालो, a की वैल्यू माइनस वन और b की वैल्यू माइनस टू डालो, फिर देखो आंसर क्या आता है। चलो तो पहले सिंप्लीफाई कर दें। सिंप्लीफाई करने के लिए सबसे पहले बच्चों आपको ये ध्यान देना है कि लाइक टर्म्स जो होते हैं ना, लाइक टर्म्स, उनको एक साथ लिखो पहले। तो थ्री एक्स है, इसका लाइक टर्म कहां पे है, ये रहा, तो यहां पे लिखोगे माइनस एक्स, ये भी एक्स वाला है तो ये भी एक्स वाला, ठीक है। अब नंबर को नंबर के साथ माइनस फाइव प्लस नाइन ऐसा लिख दिया। अब देखो थ्री एक्स माइनस एक्स क्या होगा, टू एक्स होगा, और माइनस फाइव प्लस नाइन क्या होगा, प्लस फोर। तो ये आपने सिंप्लीफाई कर दिया। अब सिंप्लीफाई करने के बाद आप यहां पे डालो, देखो यहां पे वेरिएबल क्या है, x है ना, तो खाली x की वैल्यू होगी यहां पे, x की वैल्यू क्या है, थ्री, तो x के बदले आप यहां पे थ्री डाल दो, प्लस फोर करो, सो टू थ्री जा six plus four, it will be ten. Done. तो इस तरह से बेटा सॉल्व करना है, बहुत इजी है। अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे पूरा बड़ा सा एक्सप्रेशन है, तो पहले आप क्या करोगे, यहाँ पे जो नंबर है वो नंबर को एक साथ लिख दो, टू और ये क्या है फोर, तो टू और फोर लिख दो। ऐसा जरूरी नहीं, जिसको अगर आता हो ना कि भाई मेरे को तो पता है कि भाई ये कैसे करते हैं, तो वो आप फटाफट एक दो स्टेप में ही खत्म कर सकते हैं। बट मैं, आ, मैं चाहता हूं कि जितना सिंप्लीफाई करके आराम से धीमे धीमे बता सकूं उतना अच्छा। अब देखो यहाँ पे माइनस एट एक्स है और यहाँ पे फोर एक्स है, ये दोनों तो साथ में वैसे लिखा हुआ है, ये दोनों लाइक टर्म्स है, इन्हीं के बीच में एडिशन सब्ट्रैक्शन हो सकता है। So minus eight x plus four x, you will get minus four x, ठीक है, ऐसे कर दिया। अब टू प्लस फोर क्या होगा, सिक्स होगा, और फिर ये माइनस फोर एक्स, तो सिक्स की वैल्यू यहां पे लिखो सिक्स और यहाँ पे minus four into x, x क्या है, एक्स है आपका थ्री, तो यहाँ पे सिक्स माइनस फोर इंटू थ्री क्या होता है, ट्वेल्व होता है, तो सिक्स माइनस ट्वेल्व क्या होगा, माइनस सिक्स, ठीक है, इतना क्लियर हो गया। अब देखते हैं आगे, आगे आ, चलो ये वाला क्वेश्चन भी देख लेते हैं इसके अंदर, है ना।
यहाँ पे a है लेकिन x नहीं है, तो आई थिंक पहले इनमें क्या करना पड़ेगा, जो a वाले हैं ना वेरिएबल, a वाला यहाँ पे भी है यहाँ पे भी है, इनको साथ में लिख दो पहले, है ना। तो माइनस एट ए, जब भी आप कोई टर्म लिखते हो तो आप उसके टर्म के आगे देखो माइनस वो आप साथ में लिखोगे। जैसे यहाँ पे है ना, यहाँ पे प्लस की साइन है लेकिन हमें दिख नहीं रही क्योंकि वो algebra में लिखने की जरूरत नहीं होती, और उसको ही आपने यहाँ पे स्टार्टिंग में लिखा है इसलिए यहाँ पे लिखने की जरूरत नहीं है, but it is understood. Plus five plus one, तो वो लिख दिया यहाँ पे प्लस फाइव प्लस वन। अब three a minus eight a क्या होगा बेटा, minus five a, five plus one क्या होगा, सिक्स होगा। सो माइनस फाइव ए क्या है, hold on just a second, चलो चलते हैं पीछे। हाँ, a equal to minus one आपको डालना है, a equal to minus one, तो यहाँ पे माइनस वन कर दिया, plus six. So minus five into minus one क्या होगा, फाइव होगा। Nine will be positive, plus six, five plus six क्या होगा बेटा, इलेवन। तो ये हो गया हमारा आंसर। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे बेटा, आप लाइक टर्म्स को अरेंज करिए, ठीक है। तो यहाँ पे टेन है और यहाँ पे माइनस फोर है, तो उनको लिख दीजिए टेन माइनस फोर। फिर ये जो बी वाला है ना, बी वाला और कौन सा है, ये रहा, तो इनको एक साथ लिखिए minus three b minus five b. और राइट, टेन माइनस फोर क्या होता है, सिक्स होगा। Minus three b minus five b वो क्या होगा, माइनस एट बी। अब हमें ये देखना है कि b के बदले क्या होना चाहिए। b के बदले कोई वैल्यू दी है क्या, देखो b के बदले आपको क्या लिखना है, माइनस टू लिखना है, तो आप यहां पे b के बदले माइनस टू लिख दीजिए। और राइट, अब देखो यहाँ पे नेगेटिव नंबर माइनस एट है ना, so negative number into negative number answer will be positive, so your answer will be sixteen, eight two जा सिक्सटीन, सिक्स प्लस सिक्सटीन क्या होगा बेटा, twenty two. This is our final answer. चलो अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव जो बाकी है लास्ट वाला वो। तो पहले इनको सॉल्व करेंगे ना, तो पहले इनको सिंप्लीफाई करने के लिए आप एक काम करते हैं, जो वेरिएबल्स है ना लाइक टर्म्स, जो जो लाइक टर्म्स वाले हैं उनको एक साथ लिख जी, लिख दीजिए। ये लिखा हमने ए वाले को एक साथ, और बी वाला तो बेचारा एक ही है तो उसको ऐसे ही रहने दो, कोई बात नहीं। अब देखो माइनस फोर माइनस फाइव क्या होगा, माइनस नाइन होगा, ऐसे भी आप लिख सकते हैं। अब टू ए प्लस ए क्या होगा बेटा, थ्री ए, यहाँ पे फिर माइनस टू बी है, फिर माइनस नाइन है। तो इतना आपको क्लियर हो गया कि आपको यहाँ पे ए की वैल्यू डालनी है और बी की भी वैल्यू डालनी है और यहाँ पे ये करना है minus nine. So what was, चलो देखते हैं ए की वैल्यू क्या थी। ए की वैल्यू हमें माइनस वन डालनी है और बी की वैल्यू माइनस टू डालनी है, ठीक है। सो ए की वैल्यू माइनस वन और बी की वैल्यू माइनस टू।
थ्री इंटू माइनस वन क्या होगा, माइनस थ्री। अब देखो यहाँ पे माइनस टू है, ये minus two into minus two, negative number into negative number, answer will be positive. तो यहाँ पे आंसर आएगा प्लस फोर, यहाँ पे माइनस नाइन लिख दिया। अब देखो माइनस फोर और माइनस सॉरी माइनस थ्री और माइनस नाइन, इसको आप सॉल्व पहले भी कर सकते हो, ठीक है, जिस जिसको भी आप जैसे सॉल्व करना चाहो कर सकते हो बेटा, लेकिन आप ध्यान दीजिएगा कि आपको सेम सेम साइन वाले अगर हो तो ज़्यादा अच्छा। तो माइनस थ्री और माइनस नाइन क्या होगा, एडिशन होगा ना उनका, एडिशन, तो it will be minus twelve, फिर प्लस फोर। अब minus twelve plus four it will be minus eight. I hope आपका आंसर ये आया होगा। जब भी आपको लगे ना कि आपको प्रैक्टिस करने का मन कर रहा है तो आप वीडियो पॉज कर सकते हो और फिर आप पूरा पहले सॉल्व कर दो और फिर देखो step-by-step के क्या आपने वैसे ही सॉल्व किया है, आपका आंसर क्या लास्ट में राइट आ रहा है, किसी स्टेप में कुछ प्रॉब्लम है, वो आप देख पाओगे। ओके बच्चों, सो हम लोग अब क्वेश्चन नंबर एट करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक टेक केयर, बाय बाय।